नमस्कार दोस्तों, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। जब से महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री udhavthakre ने इस्तीफा दिया है, तब से उनकी बयान जो है वो काफ़ी ज़्यादा अटपटी आ रही है। अभी महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री udhavthakre ने एक ऐसा ऐलान किया है, एक ऐसी बात कह दी है जिसको सुन करके आपको ताज्जुब होगा, और ताज्जुब होना भी चाहिए क्योंकि अब पुरुष में जितने भी विधायक हैं वो तो सपोर्ट कर नहीं रहे हैं, तो अब इनकी एक नया जो चाल चली है, इन्होंने महिला को सपोर्ट कर रहे हैं और क्या बड़ा ऐलान कर दिया है जिससे कि पूरे महाराष्ट्र की सत्ता में तूफान मच चुकी है। और इधर शिवसेना सांसद संजय राउत को बेलगाम कोर्ट में बुलाया गया, लेकिन उस पर क्या बड़ी अपडेट आई आपको बताएंगे इस वीडियो में। शिव शक्ति भीम शक्ति बैठक में महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री udhavthakre ने एक ऐसी बात कह दी। उन्होंने ये कहा कि वो महाराष्ट्र में पहली महिला मुख्यमंत्री नियुक्त करना चाहते हैं और इस खबर के बाद कहीं ना कहीं ये पूरी सत्ता में दूर तक गई, क्योंकि यहां पे पहली महिला मुख्यमंत्री महाराष्ट्र में नियुक्त करना चाहते तो हैं महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री udhavthakre, लेकिन यहां पे अब अमरावती से जो सांसद हैं navneetrana जी का बहुत बड़ा बयान आ गया। उन्होंने क्या कहा आप इस चीज को समझिए। उन्होंने ये कहा कि मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि पहली बार महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री udhavthakre ने महिला के समर्थन में बात करी है, लेकिन यही बात जो है वो अडिग रहें, इस बात पे कायम रहें तो ज़रा सोचने वाली बात होगी, क्योंकि ये एक बात पे रहते नहीं और ये महिलाओं के ऊपर भरोसा वाली बात नहीं है और ये महिलाओं के फेवर में ये बयान दे रहे हैं, ये थोड़ा अच्छा लग रहा है लेकिन भरोसा नहीं हो रहा है। आगे navneetrana जी ने ये कहा कि udhavthakre के बयान को मैं गंभीरता से नहीं ले रही हूं, लेकिन महिलाओं के सपोर्ट में जो बयान इन्होंने कहा है तो याद दिलवा दें कि navneetrana जी ने ये कहा कि महिला राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जो हैं वो हमारे जिला से ही हैं, तो ये बात समर्थन करने लायक है, लेकिन जो बात udhavthakre ये कह रहे हैं वो थोड़ी सी हजम नहीं हो रही है और महिलाओं को गंभीरता से आज ले रहे हैं udhavthakre, क्योंकि आपको बताएं कि यही navneetrana जी हैं जिन्होंने ये कहा कि आज महिला की सम्मान जता रहे हैं udhavthakre, लेकिन उस वक्त कहां गया उनका सम्मान जब हनुमान चालीसा मातोश्री के बाहर पढ़ने के लिए बात करी थी तो मुझे गिरफ्तार कर लिया गया था। उस वक्त कहां चला गया सम्मान जब संजय राउत जो हैं वो महिलाओं के लिए वेश्यावृत्ति शब्द का प्रयोग कर रहे थे और गद्दार शब्द का प्रयोग कर रहे थे। उस वक्त कहां गया सम्मान udhavthakre महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री का जब कंगना रनावत के लिए इतनी अभद्र टिप्पणियां गई करी गई, उस पर तो उस वक्त कुछ नहीं कहा महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री udhavthakre.
आगे नवनीत कौर राणा जी ने यह भी कहा कि ये कुछ नहीं, महिला को मुख्यमंत्री बनाने का सिर्फ टोपी पहना रहे हैं udhavthakre, क्योंकि पुरुष ने यानी पुरुष के रूप में विधायक ने साथ जो छोड़ दिया है, तो अब महिला को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री का टोपी पहना करके अपने साथ जो है वो लेकर के चलना चाहते हैं ताकि महाराष्ट्र की सत्ता में ये टिक सकें। जो खुद मुख्यमंत्री के पद से हटना नहीं चाहता है, जो खुद चाहता है कि मैं मुख्यमंत्री बनूं महाराष्ट्र का, आज वो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री महिला को नियुक्त करना चाहते हैं। ये बात पूरी तरीके से जो नवनीत कौर राणा जी ने ये कहा कि ये एक नई राजनीति है, एक नई चाल है, अपने आप को समर्थन दिलवाने के लिए जो हैं वो udhavthakre कितना भी नीचे हद तक गिर सकते हैं। जो अपनी कुर्सी को खुद नहीं बचा पाए वो क्या महिला को महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री नियुक्त करेंगे। ये जो गर्मा गर्मी चल रही है नवनीत कौर राणा जी और udhavthakre में, इससे कहीं ना कहीं पूरे सियासत में घमासान मच चुका है। अब 1 दिसंबर को इधर संजय राउत को बेलगाम कोर्ट में बुलाया गया था और ये उपस्थित नहीं हुए, डर गए। आखिर क्यों? आपको बता दें कि 2018 का मामला है, बेलगाम में जो है इन्होंने भड़काऊ भाषण दे दिया था और वहां पे जब कर्नाटक और महाराष्ट्र सीमा विवाद हुआ तो इनको समन करी गई कि 1 दिसंबर को आपको उपस्थित रह जाना है, लेकिन यहां पे संजय राउत उपस्थित नहीं हुए। उन्होंने ये जताया कि मुझे जान से मार दिया जाएगा, मेरी हत्या हो जाएगी, मुझे गिरफ्तार करने की ये साजिश है, मुझे बुलाया जा रहा है, ये बयान दिया संजय राउत ने। यहां पे आपको बताएं कि खुद तो नहीं गए बेलगाम कोर्ट में, लेकिन अपने वकील को भेज दिया। पूर्व मंत्री रामदास कदम जी ने यह कहा कि आ, लगता है जो है डर गए हैं पूरी तरीके से संजय राउत। खुद को कहते हैं कि मैं टाइगर हूं, लेकिन आप किस लिए डरे हैं? रामदास कदम जी ने यह कहा कि मुझे भी कर्नाटक में बुलाया गया था, मराठी लोगों ने सम्मान किया, समर्थन किया और मैं गया भी, और मुझे तो कभी दिक्कतें नहीं हुई। रामदास कदम जी ने यह कहा कि आप जाइए, वहां पे आपको, आपको भरोसा होना चाहिए कि कर्नाटक में जितने भी मराठी लोग हैं वो आपकी इज्जत करेंगे, आपको वहां पे बुलाएंगे, आपको बचाएंगे, लेकिन आप डर क्यों रहे हैं? कर्नाटक में मराठी लोग हैं जो आपको समर्थन करेंगे। लेकिन यहाँ पे संजय राउत पूरी तरीके से डर रहे हैं। आखिर आपको ये जो है पता होना चाहिए कि महाराष्ट्रियन जो है वो कर्नाटक में भी है, आपको पूरी तरीके से वहां पे समर्थन मिलेगा। यहाँ पे रामदास कदम जी ने यह कहा कि आप वहां जाकर के अपने टाइगर वाली जो मिसाल है वो कायम करें। आप अगर नहीं जा रहे हैं तो इससे कहीं ना कहीं आप ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि महाराष्ट्रियन जो हैं वो भगोरे हैं। आप भगोरा साबित ना करें महाराष्ट्रियन को। रामदास कदम जी ने बहुत ही करारा झटका जो है और करारा जवाब दिया है संजय राउत को। संजय राउत के इस बयान पे जो गिरफ्तार कर लिया जाएगा कर्नाटक में बेलगाम कोर्ट के तरफ से, तो इस पे जो बीजेपी के बड़े नेता हैं प्रवीण दरेकर जी ने एक बड़ा बयान दे दिया कि ये कुछ नहीं बस एक पब्लिसिटी स्टंट है। जिस तरीके से संजय राउत ये कह रहे हैं कि वहां जाने के बाद मेरी हत्या हो जाएगी, तो प्रवीण दरेकर जी ने ये कहा कि ऐसी बयानबाजी ना करें, अगर सच में हत्या हो गई तो।
यहाँ पे आतंकी को एक बहुत बड़ा क्लू मिल जाता है। आप इस तरह से मीडिया में चारों तरफ ये फैलाते हैं कि मेरी गिरफ्तारी हो जाएगी, हत्या हो जाएगी, और इसी बीच में अगर आतंकी संगठन का कोई गुर्गा अगर इस तरह का कांड कर दिया तो फिर आप तो आक्रोशित माहौल खुद भड़का रहे हैं। प्रवीण दरेकर जी ने यह कहा कि सरल रूप में इनको प्रसिद्धि तो मिलेगी नहीं, तो इसलिए सनसनीखेज बयानबाजी देते हैं ताकि चर्चाओं में बने रहें, ताकि मीडिया में बने रहें। लेकिन कभी-कभी चर्चाओं में बने रहने के लिए संजय राउत पे भारी पड़ जाता है, जेल में जाना पड़ जाता है, दंगे को पूरी तरीके से भड़का देते हैं। तो ऐसी बयानबाजी करना बंद करें, प्रवीण दरेकर ने चेतावनी दी है। और अगर हिम्मत है तो जा करके बेलगाम कोर्ट में उपस्थित हों, और इतना जब भरोसा है कि महाराष्ट्रियन वहां पे मुझे सपोर्ट करेंगे तो आप क्यों नहीं जा रहे हैं? यानी आपको भी पता है कि महाराष्ट्रियन हमें सपोर्ट नहीं करेंगे। अब हर चाल जो है वो शिवसेना सांसद संजय राउत की फेल होती हुई जा रही है। प्रवीण दरेकर ने चेतावनी दे दी है कि अगली बार से अगर ऐसी बयानबाजी हुई और महाराष्ट्र में अशांति का माहौल फैला तो फिर यह बहुत ही भारी पड़ जाएगा आपके लिए। जिस तरह का बयानबाजी करते हैं संजय राउत, जिस तरीके से पिछले तीन महीने से ये जेल में थे और जैसे ही बाहर आए हैं इनकी बयानबाजी जो है वो तोते की तरह ये टर टर कर रहे हैं, और जिससे पूरी तरीके से महाराष्ट्र में आक्रोशित वाला माहौल जो है वो बैठ गया है। तो इस तरह का बयानबाजी ना करें। महाराष्ट्र की जनता जिस तरीके से आक्रोशित हुई है पिछले ढाई साल में महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री udhavthakre की राजनीति को लेकर के, उनकी बयानबाजी को लेकर के, तो हमें नहीं लगता कि इनके इतने सारे जो पासे फेंके जा रहे हैं कि महिला को कभी मुख्यमंत्री ये बना देंगे तो कभी ये कर देंगे, ये जो झूठे लॉलीपॉप दिखा रहे हैं, इससे कहीं ना कहीं महाराष्ट्र की जनता जो है वो लाभान्वित होने वाली नहीं है। हालांकि आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पर अपनी विचार व्यक्त कीजिएगा, और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching my videos. जय हिंद।